त्यान रखन जोग बहुत ही जादा जुरूरी गल्ला नमबर एक जिनना बच्यां दी लंबाई नहीं बाद दी उननों आंडे अते पाल को बाल के उस विच चुटकी पर नम्क मलाके खवोना चाईदा है इस तरह करन नाल उनन दी लंबाई वदन लग जावेगी नमबर दो अरजानन सवेरे गोड़ गरम पानी विच मलाके पीन नाल शरीर विच गुर्माहट बनी रेंदी है नमबर तेनना केले अते संत्रे जादा खान नाल गुर्दे दी पत्थरी टुटके बाहर आजन्दी है नमबर चार जो और तन तो निविच क्यों लगा के सौंधियान उनन दे पेट दी चर्बी बिल्कुल कट हो जन्दी है नमबर पंज मक्की दा आटा ब्लाड प्रेशर नो कंट्रोल विच रखदा है इसले नियमत मात्रा विच मक्की दे आटे दा सेवन जुरूर करना चाहिदा है नमबर शी खाना खान तो बाद गुड खान ना तो दा आजमा बिल्कुल ठीक हो जन्दा है नमबर साथ कद्दूदा जूस पेटनू चंगी तरण साफ कर दिन्दा है पीन वेच वेशक इस सनू स्वाद ना लगगे पर इसते साड़े पेट लई अते शरीर लई बहुत सारे फाइदिहन नमबर अठ जेकर तुसी जोड़न दे दर्द तो परिशानू तक के उनू गरम करके गुड़न ते मालिश करो इस नल काफी ज़ादा अराम मिलेगा नमबर नौ जिनना लड़कियां दी स्केन रुखी हो जान्दी है उन्ननो रात नू सौन्दे समें अपनी स्केन नू पर नारियल दा तेल लगाना चाहिदा है नमबर दास फोन नू शाती ते रखके सौनना दिल दियां बमारियां होंदा खत्रा वाद जान्दा है नमबर ग्यारा जीरा पोन के गरम पानी विच मला के पीन नाल पीट दर्द कट हो जान्दा है नमबर पारा अदरक दा टुकडा नमक लगा के चूसर नाल गला बिलकुल साफ हो जान्दा है नमबर तेरा गरम पानी विच नेम्बू नचोड के पीन नाल शाती दी जलन तो अराम मिलदा है नमबर चौदा शेहदे विच प्याईदा रासमला के पीन नाल दिल मजबूत हो जानदा है नमबर पंदरा नेम्बू दे वीच बहुत सारी हैं बमारियां बास्ते फाइदे मंधान इसले सानों नेम्बू दे वीच चवा के खा देने चाहिए दी हन नमबर सोला बालांदे गुत करके सौन नाल दमाग तेज हुन्दा है अते बालांदियां जड़ावी मजबूत हो जानदी हन इस तरांदियां होर वीडियो वेखनली चैनल नो लाइक शेयर ते सब्सक्राइब जरूर करना तनवाद